Hello foodies, welcome back to my channel. ये है पार्ट वन, ये है मलाई। मलाई से हम देसी घी या नूनी घी बनाना आपको सिखाऊंगी। देसी घी हम घर में ही मलाई से कैसे बना सकते हैं। ये है रात की पाँच दिन छः दिन की स्टोर करी हुई मलाई। इसको मैंने छाय दही कुछ भी डाल के जमा दिया था। अब सुबह मैंने इसको देखो, हमारे ये बड़ा सा कुकर है तो मैंने इसमें डाल लिया। इसमें डालने के बाद हम कोई भी मशीन ले आएंगे। आप मार्केट से जाओगे, बोलोगे मशीन दे दो लस्सी बनाने वाली, कोई भी आपको दे देगा। मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, लाइक। हम मेरे पास ये मशीन है, ये मेरी मम्मा ने दी थी, तो आप ऐसी मशीन ला सकते हो। इसमें बस पानी डालो, जो इसका अगर आप पार्ट सेकंड देखोगे तो आपको पता चलेगा कि देसी घी कैसे बन सकता है। आपको हैरानी होगी कि ये ना इतना अच्छा घी बन जाता है, आपको मार्केट का नकली घी खाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप अपने घर में ये अच्छा फ्रेश अपने हैंड से बनाइए घी, या किसी की हेल्प ले लीजिए। पार्ट सेकंड आप ज़रूर देखिए, कमेंट बॉक्स में मेरे को बताना आपको कैसी लगी ये वीडियो, आपका घी बना कि नहीं बना। पहले बनेगा, इससे हम पता है लस्सी भी बना सकते हैं। कितने फ़ायदे हैं, लस्सी, नूनी घी बन जाएगा, माखन मक्खन बोलते हैं जिसे, और देसी घी कन्वर्ट हो जाएगा। फिर वो तीन चीज़ें बन सकती है सिर्फ एक मलाई से। और इस मलाई को हम अपनी जब बना रहे हैं, ये मनपसंद खाना बोलते हैं ना जो, ये शाही पनीर वगैरह, ये सब देखो मैंने इसको दस मिनट चलानी है। दस मिनट चलाने के बाद ये आ गया मक्खन जो कृष्ण भगवान खाते थे, ये मेरी मशीन में लग गया है। अब ये देखो, ये मैं अपने हैंड से मलाई से बहुत ज़्यादा घी निकलता है, ये निकल गया। Thank you.